स्वागत है आपका आपके अपने परिवार भारतवर्ष Classes में। तो बच्चों, jawahar navodaya vidyalaya नामांकन में कक्षा छः दो हज़ार चौबीस पच्चीस नामांकन के लिए आवेदन शुरू हो गया है। इस वीडियो में हम जानेंगे इस फॉर्म को भरने के लिए आपकी उम्र क्या होनी चाहिए, पात्रता क्या-क्या होनी चाहिए, दस्तावेज कौन-कौन से लगेंगे, साथ ही साथ सर्टिफिकेट कौन-कौन सा आपको लगने वाला है। जो भी बच्चे कक्षा छः navodaya vidyalaya में प्रवेश करना चाहते हैं उनके लिए बहुत ही सुनहरा मौका है। वीडियो को पूरा देखिएगा, हर एक जानकारी आपके लिए महत्वपूर्ण होने वाली है। navodaya vidyalaya एक आवासीय विद्यालय है जो यहाँ के यहाँ पे पढ़ने वाले छात्रों को फ्री खाना, फ्री वर्दी, फ्री रहना, बस इत्यादि सभी खर्चे navodaya vidyalaya समिति उठाती है। इसके पहले एग्ज़ाम होता है, एग्ज़ाम से पहले आपको फॉर्म भरना होता है। तो देखिए, सबसे पहले यहाँ पर देख लेंगे योग्यता क्या-क्या होनी चाहिए। तो यहाँ पे देखिए लिख रखा है, जो जिले की मूल निवासी हैं तथा jawahar navodaya vidyalaya में प्रवेश के लिए आवेदन कर रहे हैं, उन सभी जिले की सरकारी या सरकारी सरकार द्वारा मान्यता प्राप्त स्कूलों में वर्तमान कक्षा पाँचवीं में अध्ययनरत होना आवश्यक है। यानी कि आप class 6 में पढ़ रहे हो तब आप आवेदन नहीं कर सकते हो, आप क्लास 5 में पढ़ रहे हो तब आप आवेदन कर सकते हो। ठीक है, आप क्लास 5 में पढ़ रहे हो तभी आवेदन करते हैं। कई सारे साथियों को लगता है कि हम class 6 में Admission लेने जा रहे हैं तो class 6 में पढ़ रहे हैं क्या? नहीं, आप क्लास 5 में पढ़ रहे हो और class 6 में Admission लेना चाहते हो।
navodaya vidyalaya कक्षा छः में नामांकन हेतु योग्यता क्या क्या होनी चाहिए? पहला, जो जिले की मूल निवासी हैं तथा jawahar navodaya vidyalaya में प्रवेश के लिए आवेदन कर रहे हैं, उन सभी जिले की सरकारी या सरकार द्वारा मान्यता प्राप्त स्कूलों में वर्तमान कक्षा पाँचवीं में अध्ययनरत होना आवश्यक है। साथियों, जितने भी बच्चे क्लास 5 में पढ़ रहे हैं वही यहाँ पर इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। ठीक है, दूसरा दे रखा है, प्रत्येक कक्षा में पूरी शैक्षणिक सत्र का अध्ययन किया हो, यानी आप पूरे एक साल पढ़े हो। क्लास 3 में पढ़ रहे हो तो पूरे एक साल, क्लास 4 में पढ़ रहे हो तो पूरे एक साल तक पढ़ रहे हो, छोड़ छोड़ के नहीं पढ़े हो। एवं सरकारी या सरकार द्वारा मान्यता प्राप्त स्कूल तीसरी एवं चौथी पास होना अनिवार्य है। साथियों, आप तीसरी या फिर आप चौथी पास हो और आप अभी पाँचवीं में पढ़ रहे हो तब आप इसके लिए अप्लाई कर सकते हो। तीसरा दे रखा है, जो भी बच्चे इस navodaya vidyalaya में आवेदन कर रहे हैं या करना चाहते हैं उनकी उम्र, उम्र सीमा देख लेंगे, 1/5/2013 से इकतीस सात दो हज़ार पंद्रह तक के बीच होनी चाहिए। साथियों, आप 2013 या फिर 2015 के बीच में जन्मे हो या फिर आपका जन्म हुआ है तभी आप इसके तहत आवेदन कर सकते हो। आप इसमें से मैच कर सकते हो। documents क्या-क्या लगेंगे इसके अंतर्गत आवेदन करने के लिए। सबसे पहले छात्रों का हस्ताक्षर, जो भी आवेदन कर रहे हैं आवेदक का हस्ताक्षर, और ये हस्ताक्षर का आकार 10 से 100 केबी के बीच होना आवश्यक है। छात्र के माता-पिता का हस्ताक्षर, और यह हस्ताक्षर भी 10 से 100 केबी के बीच होना चाहिए। अगला है छात्रों का फोटोग्राफ, फोटो का आकार 10 से 100 केबी के बीच होना अनिवार्य है। छात्रों का प्रमाण पत्र जिस पर माता-पिता एवं छात्रों का हस्ताक्षर होना चाहिए, जो मुख्य अध्यापक द्वारा सत्यापित होना चाहिए। प्रमाण पत्र का आकार 500 से 300 केबी के बीच हो सकता है, है ना। आपको जो फॉर्म मिलेगा उस फॉर्म को भर करके और जो यहाँ शैक्षणिक शर्त रहेगा उसमें आपके स्कूल के जो प्रधानाध्यापक है वो उसे भरेंगे, शैक्षणिक सत्र भरेंगे और आपका जो रिजल्ट है जिसमें आप पास हुए वो भरेंगे और यहाँ पर आपका आपके जो सिग्नेचर करेंगे आपके प्रधानाध्यापक जी मोहर लगाएंगे, तब फिर आप उसे जमा करिएगा। यदि छात्रों के पास अपना आधार संख्या नहीं है तो वह सभी सक्षम सरकारी पदाधिकारी द्वारा जारी प्रवास प्रमाण पत्र का उपयोग कर सकते हैं। यदि आपके पास आधार कार्ड नहीं है तो आप सरकारी पदाधिकारी द्वारा जारी प्रवास प्रमाण पत्र का उपयोग भी कर सकते हो। तो ये था documents और पात्रता ये लगेगी, ठीक है। आवेदन शुरू हो गया है, 16 जुलाई से यह से ही शुरू हो गया, कल से ही। तो आप जो जो इसके अंतर्गत आवेदन करना चाहते हैं आवेदन जरूर कर दीजिएगा। Thank you, बहुत बहुत धन्यवाद।